Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आज मैं आई हूँ एक रेसिपी के साथ जो कि masala paneer recipe है, वो भी dhaba style में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं dhaba style में masala paneer. आइए इस रेसिपी की सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं क्या-क्या चाहिए हमें। यहाँ हमने लिया है 250 ग्राम्स paneer के पीसेस। यहाँ हमने दो बड़े टमाटर कद्दूकस किए हैं और दो बड़े प्याज हमने कद्दूकस किए हैं। हम लेंगे थोड़ी सी kasuri methi और यहाँ हमने लिए हैं दो तेज़पत्ता, एक छोटा स्टिक दालचीनी, तीन लाल सूखी मिर्च, दो हरी इलायची, एक बड़ा इलायची और तीन से चार लौंग। यहाँ हमने लिया है वन टीस्पून अदरक और लहसुन पेस्ट और one and half tablespoon besan, one teaspoon red chilli powder, half teaspoon turmeric powder, नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे, वन टीस्पून Dhaniya powder and one teaspoon Garam Masala. और हम यहाँ बेसन को सबसे पहले रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ हमने कढ़ाई रखी है। अब इस बेसन को हम लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, दो से तीन मिनट तक। इसको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा इसका कच्चापन चला जाए। इसको अच्छे से चला चला कर भूनना है हमें। यहाँ हम एक बाउल ले लेंगे जिसमें हम paneer पीसेस को डाल देंगे और अब हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, one fourth teaspoon red chilli powder और हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और जो हमने बेसन रोस्ट किया था फ्रेंड्स, उसमें से एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे। ये इस रेसिपी का सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, यही dhaba style का मेन इंग्रेडिएंट होता है फ्रेंड्स। इसको अब हम डालेंगे टू टीस्पून दही, जो कि खट्टा नहीं होना चाहिए, और थोड़ा सा हम सरसों का तेल डालेंगे, लगभग वन टी स्पून। और सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत हल्के हाथों हाथों से मिक्स करेंगे और चारों तरफ से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से सब paneer के पीसेस पर सब मसाला कोट हो जाए। और इसको हम मिक्स करके 10 मिनट तक ढक के रख देंगे।
देखिए, यहाँ हमने कढ़ाई रख दी है गरम होने के लिए। अब इसमें हम लगभग टू टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और इसको गरम होने देंगे। देखिए, हमारा तेल गरम हो गया है लगभग। फ्रेंड्स, हम जीरा बोलना भूल गए थे। यहाँ हमने ए वन टीस्पून जीरा लिया है तड़के में। इसको हम डाल देंगे और साथ में जो भी हमने तड़के का आइटम लिए थे, इंग्रेडिएंट्स लिए थे, वो हम एक एक करके डालना शुरू करेंगे। यहाँ हमने लाल सूखी मिर्च डाली है, तेज पत्ते डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे दालचीनी और जो लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची थी, वो भी अब डाल देंगे। और इसको हम तीन से चार सेकंड चला के भून लेंगे और इसके बाद हम कद्दूकस किया हुआ प्याज डालेंगे। इसको हम थोड़े लो फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे प्याज को, ताकि ये जले ना। इसको हम तीन से चार मिनट धीमे आंच पे अच्छे से सौते करेंगे, जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो इसको अच्छे से चलाते हुए हम भून लेंगे। देखिए, हमने तीन से चार मिनट तक प्याज को भून लिया है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको भी हम लगभग तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। देखिए, हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट भुन चुका है। अब हम इसमें जो बेसन हमने रोस्ट किया था, उसमें से वन एंड हाफ tea spoon हम इसमें डाल देंगे। यही इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है। अगर हम dhaba style paneer masala बनाना चाहते हैं तो इसको आप स्किप ना करें बनाते समय, नहीं तो इस dhaba style paneer का ये टेस्ट नहीं आ पाएगा। बेसन जो रोस्ट किया हुआ डाले हैं, इसी से इसका वो फ्लेवर आता है। देखिए, अब हमारा बेसन भून चुका है इसमें और अच्छे से मिक्स हो गया सब मसालों में। अब हम हल्दी डाल देंगे इसमें, red chilli powder, नमक स्वाद अनुसार, और डालेंगे Dhaniya powder, Garam Masala, सब मसालों को डाल के हम मिला लेंगे। यहाँ हम थोड़ा सा रेड कश्मीरी मिर्च डाल रहे हैं उसका पाउडर, ताकि इसमें एक अच्छा कलर आ जाए मसाले में। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। देखिए हमारा मसाला सब भुन चुका है। अब हम इसमें कद्दूकस किया हुआ टमाटर डाल देंगे। ये सब मसाला हम लो फ्लेम पर ही भून रहे हैं। जब तक हमारा मसाला पक रहा है, हम एक तरफ तवा रख देंगे। यहाँ मैंने नॉन स्टिक तवा रखा है। नॉन स्टिक तवा या नॉन स्टिक पैन ले सकते हैं। इस पर हम थोड़ा सा ऑयल से ब्रश कर देंगे और जो हमने paneer में मसाला लगा कर रखा था उसको हम इस पे ऐसे करके एक एक पीस अलग-अलग करके अच्छे से सेक लेंगे। देखिए अब हम एक फोक के मदद से सब paneer को पलट पलट के बढ़िया से हम भून लेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि ये ज़्यादा भूनने न पाए, जले ना, उतना ही भूनेंगे ताकि इसका मसाला जो है इसमें चिपक जाए अच्छे से। देखिए हम चारों तरफ से पलट पलट के हमने अच्छे से इसको भून लिया है। ऐसे ही आप पलट पलट के इसे बढ़िया से भून लीजिए। और अब हम गैस ऑफ कर देंगे। और देखिए इधर हमारा मसाला एकदम भून के तैयार हो गया है। टमाटर भी अच्छे से इसमें पक गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। हम इसका ग्रेवी थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे। तो देखिए यहाँ हमने पहले थोड़ा सा पानी मिला के मिक्स कर ले रहे हैं। आप भी थोड़ा-थोड़ा करके पहले मिक्स करके देख लीजिए। अपने हिसाब से जितना गाढ़ा पतला चाह रहे हैं आप, उस हिसाब से आप इसकी ग्रेवी रख सकते हैं। देखिए इसमें बॉयल आ चुका है। हम चार से पाँच मिनट इसको हम बढ़िया से पका लिए हैं। अब हम kasuri methi लेंगे और अपने हाथों की मदद से इसको क्रश कर देंगे और इसमें हम स्प्रिंकल कर देंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। kasuri methi का जो फ्लेवर होता है ये बहुत ही बढ़िया आता है इसमें। तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर आप डालिएगा। और जो हमने paneer को सौते किए थे देखिए ऐसे, इसको हम इसमें ग्रेवी में डाल देंगे। और डालने के बाद इसे बहुत ही हल्के हाथों से हम चलाएंगे। देखिए देखने में कैसा एकदम अच्छा लग रहा है, एकदम dhaba style masala paneer लग रहा है। इसको अब हम दो से तीन मिनट तक ढक के पका लेंगे।
देखिए हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। ये हमने सर्व कर दिया है। अब हम garnish करेंगे बटर से और थोड़ा सा Cream डालेंगे हम और थोड़े से हम बारीक कटे हुए धनिया पत्ती से garnish करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, उतना ही खाने में लजीज होगा। आप फ्रेंड्स ये ज़रूर घर पे ट्राई करें और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे, रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।